Congratulations to her, उनका डंक सक्सेसफुल हुआ, but I think.
Reality show bigbossott3 के फाइनलिस्ट ranvirshorey सिनेमा जगत में लंबे वक्त से सक्रिय हैं। ranvirshorey ने Anil Kapoor hosted reality show में बताया कि कई दशकों का तजुर्बा और सुपरहिट फिल्में खाते में होने के बावजूद वक्त के साथ नए रोल पाना मुश्किल होता जा रहा है। शो से बाहर आने के बाद एक हालिया इंटरव्यू में रणवीर ने ये भी कहा कि उन्होंने बिग बॉस OTT 3 इसीलिए किया क्योंकि उनके पास काम नहीं था। एक्टर ने कहा कि वरना बिग बॉस वाले तो उन्हें पिछले 10 साल से संपर्क कर रहे हैं। बिग बॉस OTT 3 में टॉप 5 तक का सफर तय करने में कामयाब रहे कंटेस्टेंट ranvirshorey ने सिद्धार्थ कन्नन के साथ बातचीत में कहा कि वो लगातार काम की तलाश करते रहे हैं। ये चीजें और भी मुश्किल हो गई हैं क्योंकि अब उनके पास कोई मैनेजमेंट टीम नहीं है। लगातार काम मांगने को लेकर महसूस होने वाली असहजता जाहिर करते हुए रणवीर ने कहा कि उन्हें कई बार वैसा काम नहीं मिल पाता है जैसा वो चाहते हैं। ranvirshorey ने बिग बॉस हाउस में भी इंडस्ट्री में काम न मिलने को लेकर अपनी तकलीफ खुलकर कही थी। रणवीर ने कहा कि कल को अगर उन्हें काम मिलना पूरी तरह से बंद हो जाता है तो वो दूसरी तरह के काम करने के लिए भी पूरी तरह तैयार है। उन्होंने कहा कि उनका म्यूजिक और फिल्म मेकिंग को लेकर प्यार ऐसा ही बना रहेगा। एक्टर ने कहा कि वो इन फील्ड में किसी भी तरह का काम करने से संतुष्ट महसूस करेंगे, भले फिर उन्हें लेबर या सेट पर स्पॉट बॉय के तौर पर ही काम क्यों न करना पड़े। रणवीर ने बताया कि जब उन्हें ट्रैफिक सिग्नल के लिए अवार्ड नहीं मिला तो वो समझ गए कि अब उन्हें नहीं दिया जाएगा। रणवीर ने सिद्धार्थ कन्नन के यूट्यूब चैनल पर बातचीत के दौरान कहा, जब मैं कहता हूं कि मुझे काम नहीं मिल रहा है तो इसे नेगेटिव तौर पर लेने की जरूरत नहीं है। मैं दिहाड़ी मजदूर के तौर पर भी काम करने के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं कुछ और कर लूंगा। मेरे पास इन क्षेत्र में उतना एक्सपीरियंस है कि मैं किसी तरह अपनी जिंदगी काट लूंगा। मुझे अगर स्पॉट बॉय का काम करना पड़ा तो मैं वो भी कर लूंगा। मैं रोजी रोटी लायक कमाई कर लूंगा और मुझे इसमें बुरा भी नहीं लगेगा।